बीते दिन संसद भवन में सदन की कारिवाई के दोरान हुई सुरक्षा में चूक की घटना पूरे देश में चर्चा का विशय बनी वही है। संसद भवन पहुंचे वहीं सोनिया गांदी भी कड़ी सुरक्षा व्यवस्ता के बीच संसद भवन पहुंचे। एक तरफ विपक्ष के संसद केंद्र सरकार पर निशाना साथ रहे हैं तो वहीं दूसरी तरफ संसद भवन की बनावट पर भी सवाल खड़े कर रहे हैं। तो बहुत बड़ी चूक है तो समझे वो क्रेकर लेकर लेकर आए था अब बम लेकर आथा गुली लेकर तो तो क्या होता और सबसे पहली बात है कि भारते जनता पार्टी के संसद का पास के नाम से पास इसी हुआ था तो अभी अमनों का हाल जेल में रहते हैं। यह तीन सेक्यूरिटी रिंग्स पास करने के बावजूद एक्स-रे मशीन पास करने के बावजूद भी यह इंसिडेंस सामने आता है। 10-12 feet का difference है from the last rows of the parliament and the chamber and the visitors gallery. पहले 25 feet होती थी, मैंने ये चिठी लिखी थी special session में कि इतनी तादाद में लोग आते हैं कि कुछ भी movement भी हो रहा हुता है, अगर जादा large movement होता है तो आवाज आती है, वो अगर जोर से बात करे होता है तो disturbance होता है और खास के नारे बाजी हुई थी वहां पर, राजी सभा मैंने ये भी कहा था कि इस पर आप कारवाई करें पर कोई जवाब मुझे मिला नहीं है विपक्ष द्वारा लगातार की जा रही बयान बाजी को सत्ता पक्ष के नेता, राजनीतिक एजंडा बता कर इसकी लगातार आलोचना कर रही है विपक्ष को ऐसे सम्मेदन शील्च मद्दों पर अराजनीतिक करना ये किसी भी प्रकार से मुनासर नहीं है और विपक्ष का एक उनको मानस्तिक रोग हो गया है नकारात्मक रोग हो गया है जिसका जो है उनका इलाज होना चाहिए मैं मानी पदान मंती जी से अपील करता ह हो कि विपक्ष के हमारे जितने सीजस्थ देता हैं उनका मेंटर चेंग अप कराएं और उनका हिलाज कराएं